असलाम अलेकूम लेवल 3 आवर यू टूड़े विल स्टार्ट आवर ऑक्सफोर्ड नीव काउंट डाउं थार्ड एडिशन पेज नमबर 96 क्वेस्टन 17 पार्ट M & N हमारे जो पार्ट्स हैं उन्हें की दुबारा उसी से रिलेटेड हैं सम्स तो हम अपने राफ रिजिस्टर पे सौल्व करेंगे पार्ट M 5 का टेबल पढ़ना है 5 1 is 5 5 2s are 10 तो 2s are 10 नहीं हो सकता तो 5 1 is 5 फिक बोलेंगे 5 1 is 5 अब देखें क्या करेंगे 5 8 में से 5 को माइनिस करेंगे तो 3 आएगा 0 को नीचे लाएंगे step wise नमबर बना 30 5 का टेबल पढ़नेंगे 5 1 is 5 5 2s are 10 5 3s are 15 5 4s are 20 5 5s are 25 5 6s are 30 6 का टेबल 30 अब क्या है 30 माइनिस करेंगे तो कुछ भी नहीं आएगा fully हमारा डिवाइड हो गया तो हम 7 मतलब step नमबर 3 करेंगे अब 5 का टेबल पढ़ेंगे 5 1 is 5 5 2s are 10 तो बढ़ा हो जाएगा तो 1 तक स्टॉप रहेंगी 5 1 is 5 अब यहाँ पर क्या है 7 में से 5 माइनिस करेंगे तो 2 आएगा जो हमारा रिमेंडर होगा और उसको उसी मैतल से लिखने है 807 डिवाइड बाए 5 इस इक्वल टू 161 9 का टेबल पढ़ेंगे 9 1 is 9 very easy again part 2 में step 2 में sorry again 9 1 is 9 तो माच इसी अब यहाँ पर 8 का टेबल है 8 नंबर है 9 का टेबल पढ़ना है 9 1 is 9 अब यह बहुत ही आसान है लेकिन आपको थोड़ा माइन में रखना होगा समझना होगा कि अब 9 है तो यहाँ पर हमारे पास नंबर क्या आया 8 तो 9 का टेबल कभी भी 8 तक नहीं जा सकता 9 1 is 8 हम कर सकते हैं नहीं और आप लोग ऐसा करते हैं और वो wrong हो जाएगा आपने क्या करना है जब हमारे पास 9 नंबर होगा या कोई भी ऐसा नंबर जो हमारे dividend से बढ़ा होगा जैसे तौ यहाँ पर 9 और यहाँ पर 8 है तो डिवाइड नहीं हो सकता तो हम 0 से डिवाइड करते हैं must नैँ जिरो जार फिरो लेवल 3 इस बात को अपने mind में लकना है कि जब हमारा dividend छोटा हो जाता है डिवाइडर से तो हम 0 से डिवाइड करते हैं 8 मैंस जिरो माइनस करेंगी त और यह हमारा रिमेंडर होगा यहां हम लिखेंगे 998 डिवाइड बाइन इस इक्वल टू 110 रिमेंडर 8 बाकी जो हमारे सम्स है लेवल 3 इसी से रिरेटेट हैं सेम O से T तक यह आपने खुद अपने राफ रेजिस्टर पर करने हैं और इसकी अगेन अगेन प्रैक्टिस करनी ह इसमें हमारे रिमेंडर आता है इसमें हमारे सारे स्टेपस आते हैं जो हमने क्वेशन 14 से 16 तक की हैं सारे स्टेप इधर ही रिवाइज हो रहे हैं जो हम पहले कर चुके हैं